Good morning students. हम लोगरिथम का अध्ययन कर रहे थे। पिछले क्लास में हम एक्सपोनेंशियल पावर के रूप को लॉग के फॉर्म में और लॉग के फॉर्म को पावर के रूप में चेंज करना सीखा था। आज हम इसी टॉपिक को आगे अध्ययन करते हैं। मैथमेटिक्स में जनरली दो तरीके के लोगरिथम्स पढ़े जाते हैं, एक तो कॉमन लोगरिथम और एक नेचुरल लोगरिथम। हमने पिछली क्लास में देखा कि लॉग जो होता है उसकी बेस वैल्यू कुछ भी हो सकती है एक्सेप्ट जीरो, वन और नेगेटिव। नेगेटिव नहीं, बेस वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती, जीरो नहीं हो सकती और वन नहीं हो सकती, इसके अलावा कुछ भी हो सकती है। सामान्यतः हम लोगरिथम में जो बेस वैल्यू रखते हैं वो टेन रखते हैं। यदि बेस वैल्यू टेन रखें, रखते हैं तो उसको हम कॉमन लोगरिथम कहते हैं। और यदि बेस वैल्यू ई है, ई यहाँ पर इरेशनल नंबर है जिसकी वैल्यू होती है two point seven one eight dash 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 आगे तक, जस्ट लाइक पाई, जिस तरीके से पाई की वैल्यू होती है उसी तरीके से ई एक कांस्टेंट है, इसकी फिक्स वैल्यू आगे तक इरेशनल नंबर के रूप में होती है। यदि हमने जैसे ये लॉग है इसकी बेस वैल्यू ई ले ली तो इसको हम नेचुरल लॉग कहेंगे, इसको नेचुरल लोगरिथम कहेंगे और इसको एल एन एक्स भी लिख सकते हैं। यदि एल एन लिखा हुआ है इसका मतलब बेस वैल्यू ई है। और यदि डिफरेंशियल फॉर्म में देखें तो d upon d x log x is equal to one upon x, log x is equal to one upon x तभी होगा जब यहाँ बेस वैल्यू ई हो। यदि बेस वैल्यू ई है तब d upon d x log x की वैल्यू वन अपॉन एक्स होगी। ये मैथमेटिक्स में दो तरीके की बेस वैल्यू, एक तो टेन और एक नेचुरल लोगरिथम में ई। अब कुछ आवश्यक कंडीशंस जो हम लोगरिथम्स के लिए पढ़ते हैं उनमें है जो हमारी लॉग की जो वैल्यू होती है लॉग एक्स, जो एक्स होता है यहाँ पर ये हमेशा जीरो से ज़्यादा होगा और जो बेस वैल्यू होगी वो भी इट्स ग्रेटर देन जीरो और बेस वैल्यू वन नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती वन, उसको समझेंगे। क्योंकि if base value is one, यदि बेस वैल्यू वन है then logarithm value is always one, तब लोगरिथम वैल्यू हमेशा वन आएगी। देखो इसको एक्सप्लेन करते हैं।
से लॉग बेस वैल्यू है यहाँ पर ए। अब यहाँ पर इसका लॉग ए और यहाँ पर जब अपने कुछ भी रख दिया, जैसे x रख दिया, इज इक्वल टू रिजल्ट क्या आएगा। यदि हमने बेस वैल्यू फिक्स कर दी, a is equal to one कर दिया, तो लॉग वन की पावर x। अब वन की पावर हम कुछ भी रखें, जीरो तो रख नहीं सकते, x की वैल्यू जीरो हो नहीं सकती, वन रखेंगे तो आंसर वन आएगा, वन की पावर टू रखेंगे तो आंसर वन आएगा, और यदि वन की पावर थ्री रखेंगे तो भी आंसर वन आएगा। यूँ कह सकता हूँ वन की पावर हम कुछ भी रखें आंसर वन ही आना है। यदि हमने बेस वैल्यू वन ले ली तो लॉगरिथम का जो रिजल्ट आएगा वो हमेशा वन ही आएगा, इसलिए इसका कोई औचित्य नहीं है। तो जो बेस वैल्यू है वो is equal to one, one कभी भी नहीं लेते। अब लॉगरिथम की कुछ प्रॉपर्टीज हैं, उनका अध्ययन करते हैं। जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है लॉगरिथम की, यदि लॉग ए यानी लॉगरिथम में जो बेस वैल्यू है वो ए है, बेस वैल्यू कुछ भी हो लॉग वन का मान हमेशा जीरो आएगा। पुनः सुनिए, a is equal to base value और बेस वैल्यू टू भी हो, थ्री भी हो, फाइव भी हो, टेन भी हो, नेचुरल लॉग भी हो, बेस वैल्यू कुछ भी हो, लॉग वन का मान हमेशा जीरो आएगा। क्यों, इसको समझते हैं। देखो, इसको समझने के लिए यूँ लॉग बेस वैल्यू कुछ भी है जैसे ए और लॉग बेस वैल्यू कुछ भी है तो वन का मान जीरो आता है, तो यहाँ पर अपन ने एक्स मान लिया। इसको सॉल्व करते हैं, इसको पावर के फॉर्म में लिखते हैं। पावर के फॉर्म में लिखेंगे तो जो लॉग का रिजल्ट है वो इधर आ जाएगा और जो लॉगरिथम जिसका निकालते हैं वो इस जगह आ जाएगा। तो ए की power x is equal to one.
अब ये तभी पॉसिबल है if x is equal to zero. किसी भी नंबर की पावर यदि ज़ीरो होगी तो ही उसका रिजल्ट वन आएगा। जैसे टू की power zero is equal to one, three की power zero is equal to one, ten की power zero is equal to one. तो ये कह सकते हैं कि log वन की वैल्यू हमेशा ज़ीरो आएगी, बेस वैल्यू कुछ भी हो। जैसे ये बेस वैल्यू हमने कुछ भी रखी और वन तभी आएगा जब यहाँ पर हम पावर ज़ीरो रखेंगे। तो लॉगरिथम की जो प्रॉपर्टीज है वो ये है कि log वन की वैल्यू हमेशा ज़ीरो होगी, चाहे बेस वैल्यू कुछ भी हो। दूसरी प्रॉपर्टी है लॉगरिथम की, log a की बेस वैल्यू भी a। यदि बेस वैल्यू और लॉगरिथम जो इसका निकाल रहे हैं वो यदि समान आ जाए तो उसका जो लॉगरिथम में जो रिजल्ट आएगा वो वन आएगा। ऐसा क्यों होता है, इसको एक्सप्लेन करते हैं। हमने इसको log a की power a is equal to हमने x मान लिया। इसको यदि पावर की फॉर्म में लिखें तो log, सो log को हटा दें तो a की power x is equal to a। अब a is equal to a तभी होगा when x is equal to, देखो पुनः देखो इसको, हाँ स्क्रीन में आ नहीं रहा था, log logarithm में यदि बेस वैल्यू और a is आज सेम आ जाए तो उसकी वैल्यू हमेशा वन आएगी। अब ऐसा क्यों होता है उसको समझते हैं। Log a और बेस वैल्यू भी a, यानी बेस वैल्यू और जिसका log निकाल रहे हैं वो सेम है, तो हमेशा रिजल्ट वन आएगा। ऐसा क्यों होता है, इसको हमने माना log a base value a is equal to x, और यदि इसको हम पावर की फॉर्म में लिखें तो पावर की फॉर्म में a की पावर x, इसको इधर और इसको इधर, is equal to a। a की power x is equal to a ये तभी आ सकता है जब x is equal to वन हो, तब x is equal to one हो। तो Logarithm में यदि बेस वैल्यू और जिसका लॉग निकाल रहे हैं वो इक्वल आ जाए तो हमेशा उसका रिजल्ट वन आएगा। जैसे मैं लिखूं लॉग टेन पर, यदि लॉग टेन की वैल्यू देखें, बेस वैल्यू टेन पर लॉग टेन की वैल्यू देखें तो वन आएगी। और बेस वैल्यू हंड्रेड पर हंड्रेड की वैल्यू देखें तो भी वन आएगी। यदि बेस वैल्यू और लॉग वैल्यू सेम हो तो रिजल्ट हमेशा वन आएगा। ये Logarithm की दूसरी प्रॉपर्टी। Logarithm की जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है उसको देखते हैं। Log a, base value a है, x into x two, x one into x two is equal to log x one plus log x two. Base value हर जगह समान है। ऐसा क्यों लिखते हैं? Log x one into x two is equal to log x one plus log x two क्यों लिखते हैं, इसको देखते हैं। देखो, इसको एक्सप्लेन करने के लिए हम यूँ करते हैं कि log x one, यहाँ पर जो बेस वैल्यू है वो a है, is equal to हमने u मान लिया, और log x two, यहाँ बेस वैल्यू a है, is equal to यहाँ पर v मान लिया। यहाँ पर दोनों जगह बेस वैल्यू समान है। अब इसको हम पावर की फॉर्म में यदि लिखें तो a की power u is equal to x one, और यहाँ इसको यदि पावर की फॉर्म में लिखें तो a की power v is equal to x two. यहाँ a की पावर u है और यहाँ a की पावर v है is equal to x two. अब हम इनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं दोनों इक्वेशंस को। A की पावर u into में a की power v is equal to x one into में एक्स टू। और ये मैथमेटिकल इक्वेशन में हम अच्छे से जानते हैं, यदि बेस वैल्यू सेम होती है तो जो पावर होती है उसको प्लस के रूप में लिख देते हैं। A की power u plus v is equal to X one dot x two. अब इसको इसको यदि लॉग की फॉर्म में लिखें, इस पावर की फॉर्म में जो ये इक्वेशन हमको प्राप्त हुई, पावर की फॉर्म में जो इक्वेशन हमको प्राप्त हुई, इसको लॉग के फॉर्म में यदि लिखें तो यूँ लिखेंगे, लॉग बेस सेम रहेगा यो x one dot x two is equal to, ये इधर आ गया is equal to u plus v, और ये इधर आ गया एक्सचेंज। अब u is equal to क्या है, u की जगह u की वैल्यू रख दो और v की जगह v की वैल्यू रख दो, तो log a x one dot x two is equal to u की वैल्यू क्या है, log a x one plus log a x two, ये प्रूव हो गया। सामान्यतः हम log x one dot x two को log x one plus x two लिखते हैं, क्यों लिखते हैं उसको यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।